Hello everyone, welcome to our YouTube channel. This is Vikas Kumar on my YouTube platform Agriverse Education. Friends, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Pradhan mantri fasal bima yojana के बारे में, जो कि एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम है। इसको लॉन्च किया गया था 18 फरवरी 2016 में। और यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि Pradhan mantri fasal bima yojana की शुरुआत क्यों करी गई थी। आपने अक्सर देखा होगा कि there is a availability of insurance facility to the जो आपका हेल्थ कवर सेक्टर है या आपका जो मशीनरी सेक्टर है, ऑटोमोबाइल सेक्टर है, तो इन सब का इंश्योरेंस की अवेलेबिलिटी थी मार्केट में। बट जो फार्मर्स हैं, जो खेती किसानी करते हैं, मान लीजिए उनके पास वो एनिमल हस्बेंड्री कर रहे हैं या क्रॉप का प्रोडक्शन कर रहे हैं, तो उनके इंश्योरेंस का कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं था, कोई ज़रिया नहीं था। अगर मान लीजिए उनकी फसल ख़राब हो जाती है in case of failure of their crops due to the natural calamities, pest and diseases, तो उस केस में उनको भारी लॉस चुकाना पड़ता है। पर यहाँ पे Pradhan mantri fasal bima yojana के आने के बाद फार्मर्स को मिनिमम प्रीमियम पे करके वो अपने क्रॉप्स को इंश्योर कर सकता है। तो यहाँ पे हम वही डिस्कस करने वाले हैं आज कि Pradhan mantri fasal bima yojana के क्या क्या फीचर्स थे और क्या क्या इसके अंदर की पॉइंट्स हैं जो कि एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। सबसे पहला, it was started to provide insurance coverage and financial support to the farmers in the event of failure of any crop of the notified crop as well as the result of natural calamity, pest and disease, जो हम पहले बात कर रहे थे। ठीक है, यहाँ पे दो ऑप्शन होते हैं, एक होता है लोनी फार्मर जिसका केसीसी लोन होता है एंड नॉन लोनी फार्मर। तो दोनों का मॉड्यूल यहाँ पे अवेलेबल है इन PMFBY portal. तो पहले तक क्या था कि लोनी फार्मर जितने थे सबका कंपलसरी कर दिया गया था PMFBY में जो एनरोलमेंट कराना होता है, बट 2020 के बाद इसको ऑप्शनल कर दिया गया और यहाँ पे ऑप्ट इन और ऑप्ट आउट की फैसिलिटी प्रोवाइड करी गई फार्मर्स को। अगर कोई फार्मर चाहता है इंश्योरेंस कराना तो वो बेशक करा सकता है, पर ऐसा कोई कंपल्सन नहीं है। अगर उसको नहीं कराना है तो ऑप्ट आउट का ऑप्शन उसको चूज़ करना पड़ेगा। इसके अलावा एक ऑब्जेक्टिव ये भी है कि to stabilize the income of the farmer to ensure their continuance in farming. अगर मान लीजिए उनकी फसल ख़राब हो जाती है तो उनका तो बहुत नुकसान हो जाएगा क्योंकि उनका इतना इनपुट लगा था, इनपुट कॉस्ट लगी थी। And to encourage farmer to adopt innovative and modern agriculture practices and to ensure the flow of credit to the agriculture sector. तो ये कुछ इसके ऑब्जेक्टिव थे। इंप्लीमेंटिंग एजेंसी की बात करें तो department of agriculture cooperation and farmers welfare, जो कि ministry of agriculture and farmer welfare के अंदर आता है, ये है आपका मेन जो डिसाइड करता है, मेन नोडल एजेंसी इसकी यही है। इसके अलावा मल्टी एजेंसी फ्रेमवर्क में काम करता है ये। इसके अलावा लाइक जो आपका कमर्शियल बैंक्स है, operative banks, RRBs, regulatory bodies, government departments जैसे आपका agriculture, horticulture, revenue department, Panchayati Raj department, तो ये सब कोऑर्डिनेशन में रहते हैं आपके department of agriculture, cooperation and farmers welfare के। तो ये सब मिलकर इसको इम्प्लीमेंट करते हैं। और बेसिकली ये क्या होता है, ये डिस्ट्रिक्ट बेस्ड, मतलब जो आपका लोकल डिस्ट्रिक्ट होता है उसके बेसिस पे यहाँ पे किया जाता है। जैसे बहुत सारे बैंक्स होते हैं, commercial bank, Punjab National Bank, SBI bank, Union Bank, तो यहाँ पे अलग अलग टाई अप रहता है कंपनी के साथ।
किसी का टाइप एग्रीकल्चर इंश्योरेंस कंपनी के साथ रहता है, किसी का बजाज अलायंस के साथ रहता है, तो वो उन कंपनीज के थ्रू यहाँ पर फार्मर्स का एनरोलमेंट कराते हैं इन the PMFBY। अब एग्जाम से पूछा जाता है कि कौन कौन से सीजन के लिए कितना कितना प्रीमियम पे करना पड़ता है फार्मर्स को। खरीफ सीजन के केस में आपका 2% ऑफ सम इंश्योर्ड और actuarial rate whichever is less, जो भी कम होगा, तो ये एग्जाम से पूछा जाता है। 2% है आपका खरीफ के लिए, रबी के केस में 1.5% एंड जो आपका हॉर्टिकल्चरल एंड कॉमर्शियल क्रॉप्स है उनके केस में 5% ऑफ सम इंश्योर्ड। मान लीजिए आपका सम इंश्योर्ड है 1 लाख, तो 1 लाख का 2% आपको पे करना पड़ेगा। और जितना भी एडिशनल पेमेंट होता है, मान लीजिए एक्चुअल प्रीमियम का रेट था आपको पे करना चाहिए था 5,000, उसमें से आपको पे करना है 1,000, तो बाकी का जितना अमाउंट है वो subsidy premium government of India या स्टेट जो भी है उनका कुछ रेशियो रहता है वो पे करती है प्रीमियम। तो ये है, इसको आप याद रखिएगा। अब बात करते हैं कि कौन कौन सा रिस्क यहाँ पे कवर है। पहला है आपका yield loss due to the non preventable risk, जो कि प्रिवेंट नहीं किए जा सकते, लाइक your natural fire है, लाइटनिंग है, hail storm, cyclone, typhoon, hurricanes, tornado, flood, inundation, landslide, dry spell, pest and disease, बीमारी हो गई, सूखा हो गया, बाढ़ आ गई, ओले पड़ गए, साइक्लोन आ गया या आग लग गई। तो ये कुछ अगर कारण है इनकी वजह से यील्ड में अगर कुछ इफेक्ट हो रहा है, उसके प्रोडक्शन में कोई इफेक्ट हो रहा है, तो ये रिस्क भी कवर किया जाएगा। प्रिवेंटेड सोइंग, मान लीजिए कंपनी ने बोल दिया या डिपार्टमेंट वालों ने बोल दिया कि इस बार ड्राई स्पेल होने वाला है तो अभी इसकी सोइंग नहीं करनी है, सोइंग को आप अवॉइड करिए। तो उस केस में क्या होगा कि 25% ऑफ the sum insured यहाँ पे पे कर दिया जाएगा फार्मर्स को, उन्होंने सोइंग ही नहीं कर रखी है, क्योंकि कंपनी वाले या फिर डिपार्टमेंट वालों ने फार्मर्स को बोल दिया है कि अभी जो है हैवी रेनफॉल होने वाला है, अगर आप सोइंग करेंगे वीट की तो उसमें नुकसान हो सकता है। तो इस केस में 25% ऑफ सम इंश्योर्ड यहाँ पे पे कर दिया जाता है। और इसके अलावा पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस हैं, ये इंडिविजुअल फार्म बेसिस पे अवेलेबल है। It is available up to a maximum period of 14 days, ये आपको याद रखना है। 14 दिन तक ये कवर किया जाता है पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस को, एग्जाम में पूछा जा सकता है। मान लीजिए कुछ क्रॉप्स होती हैं जिनका हार्वेस्टिंग करने के बाद उनको फील्ड में ही छोड़ना पड़ता है फॉर their drying purpose या कुछ अदर पर्पजेज हो सकते हैं। तो अगर 14 दिन से पहले अगर कुछ हो जाता है, मान लीजिए बारिश आ गई और वो ख़राब हो गया जो हमने हार्वेस्ट किया हुआ क्रॉप था, तो उस केस में उसको भी कवर किया जाएगा। लोकलाइज कैलेमिटीज़, मान लीजिए due to the hail storm, landslide, inundation affecting farms, तो ये भी कुछ कवर्स हैं जो इसमें कवर किए जाते हैं। एड ऑन कवरेज की बात कर लें, इसमें आपको एडिशनल प्रीमियम देके एड ऑन करना पड़ेगा। कुछ कवरेज होते हैं जो कि यहाँ पे एक्सक्लूड रहते हैं नॉर्मल जो आप पॉलिसी लेते हैं। यहाँ पे एड ऑन कवरेज है, एक है मिड सीजन एडवर्सिटी, इसमें क्या है like flood, prolong dry spell and severe drought wherein expected yield during the season is likely to be less than 50% of normal yield। 50% से कम आपकी नॉर्मल यील्ड आ रही है मिड सीजन में, तो ये भी कवर किया जा सकता है। एड ऑन कवरेज जो आपका वाइल्ड एनिमल्स है, इन ये अगर फसल को ख़राब कर दे रहे हैं, ये इस वजह से अगर क्रॉप लॉस हो रहा है तो ये भी एड ऑन कवरेज में आता है। नॉर्मल अगर हम बात करें एग्जाम में पूछा जाए कि कौन कौन सा कवर नहीं किया जाता, वैसे तो ये एनिमल वाला भी कवर नहीं किया जाता, बट ये एड ऑन कवरेज में है, आप अगर चाहें तो एक्स्ट्रा प्रीमियम देके इसको ले सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा एक्सक्लूजन की बात करें कि कौन कौन से कवर इसके अंदर नहीं आते हैं। एक है in case of war, nuclear risk, मान लीजिए दंगे हो गए, चोरी हो गई या एक्ट ऑफ एनमिटी हो गया, grazing and destroyed by domestic and wild animals, इसका भी एक्सक्लूजन है, ठीक है। In case of post harvest losses, the harvested crop bundled and heaped at a place before threshing and other preventable risk. Post harvest वाला मैंने केस बताया था, 14 दिन से अगर ज़्यादा हो गया उसके बाद अगर कुछ होता है तो वो कवर नहीं किया जाएगा। अब बात यहाँ पे क्या आती है कि जो कैलेंडर ऑफ एक्टिविटी कि कब कब इसकी कट ऑफ डेट होती है। खरीफ की बात करें, एग्जाम में पूछा भी गया है ये, खरीफ में 15th of July and 31st of July ये कट ऑफ डेट रहती है। और रबी की बात करें, रबी सीजन में 15th of October and 31st of December, तो ये आपको याद रखना है। खरीफ में 15 जुलाई एंड 31 जुलाई ये हो सकता है, और रबी में 15 अक्टूबर या 31 दिसंबर, ये रबी के केस में है। अब मान लीजिए आपकी फसल ख़राब हो जाती है, आप उसको क्लेम कैसे करेंगे? एक तो है एरिया अप्रोच बेसिस, कि एरिया का कितने लोग, जो कितने फार्मर्स हैं जो अफेक्ट हो रखे हैं फ्लड से या कोई अदर नेचुरल कैलेमिटीज़ से, तो उनका असेसमेंट किया जाता है। एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से जाते हैं और इंश्योरेंस कंपनी वाले जाते हैं, उसका असेसमेंट करके सारे जितने फार्मर्स होते हैं एलिजिबल उनका सम इंश्योर्ड उनको पे कर दिया जाता है। इसके अलावा इंडिविजुअल बेसिस पे अगर हम बात करें कैसे क्लेम करना है, आपका मान लीजिए जो फार्म क्रॉप थी उसका डैमेज हो गया, तो आपको 72 घंटे के अंदर इन्फॉर्म करना पड़ेगा कि आपका लॉस कैसे हुआ। आप पोर्टल के थ्रू भी कर सकते हैं या ऐप भी है उसके थ्रू भी आप यहाँ पे इन्फॉर्म कर सकते हैं। And the claim must be accompanied by the supporting document such as photographs. Photographs आप उसमें अटैच कर सकते हैं, या अगर कुछ रिपोर्ट बनवा लें विलेज लेवल कमेटी से या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से, तो ये कुछ तरीके हैं जिससे आप क्लेम कर सकते हैं। ये है आपका PMFBY का पोर्टल, और ये कुछ कंपनीज़ हैं आपकी जिनका टाइप्स रहता है या जो इंश्योरेंस करवाती हैं PMFBY के केस में crop insurance, like AIC agriculture insurance company like Bajaj और Bharti AXA general, Cholamandalam, ICICI, HDFC, SBI general. तो ये जितने भी इंश्योरेंस हैं कंपनीज, कुछ कुछ है जो एग्रीकल्चर क्रॉप्स का इंश्योरेंस करती हैं। तो फ्रेंड्स ये छोटी सी वीडियो थी और उसमें काफ़ी ज़्यादा मुझे लगता है कि ये इन्फॉर्मेटिव रही होगी आपके लिए। तो दोस्तों मिलता हूँ next time, till then tata bye bye.